नमस्कार स्वागत है आप सभी का भीच कॉंसेप्ट के ओनलाइन रजनी प्रेटफों में आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे 12 के बाद क्या करें बहुत सारे स्टुडेंट का सवाल आ रहा है कि सर जी मेरा 12 का इजाम हो गया है मैं प्यार बोर्ट से हूं मेरा इजाम ह हो गया आगे मैं क्या करूं आपकी क्या रहा है तो इस वीडियो में हम बताएंगे इसके अलावा आप सभी को पता होगा कि यूपी बोर्ट और सी बोर्ट का अभी तक 12 का इजाम नहीं हुआ है बहुत सारे बोर्ट का नहीं हुआ है तो उनका सवाल है कि अगर मैं इंवर् स्क्रिप्ट किये होगे इस वीडियो को पूरा देखिएगा चैनल पर पहली वार जूरे हो तो चैनल को सब्स्राइब कर लेना नेश्ट वीडियो के लिए बेल आगन को प्रेस करके रखना यहां पर सभी अपडेट आपको दिये जाएंगे चलिए हम लोग सीधे चलते हैं आपके जो सवाल आँ आ रहा है है आपके मन में उस सवाल फे मेरा हो गया है लिसे की बीयार रोडी में और ऐखिन आगे म मैं क्या करूं इसके अलावा हम यहां पर बताएंगे देगे सबसे बरी बात की जो decision है ना 12th class के बाद का decision है और कई माइने में बहुत आहम है सबसे पहले यह जो है आपके जीवन के लिए बहुत बडलाव वाला decision है यानि कहने का मतलब बहुत important है 12th से पहले आपने क्या किया 12th के बाद क्या करेंगे यह जो है ना बहुत important decision होने वाला है यह जो है यहां पर बहुत सोच समझ कर आपको decision लेना चाहिए तो मेरे इनुसार जो मेरा experience है मैंने दखे मैं भी है वोट से हूं मैं भी है वोट से हूं भी है वोट का इंडरेस इजाम दिया 12th का उसके बाद मैंने मुझे मेरा भी होट का मैंने इजाम दिया उसके बाद मैंने इजाम दिया करके मैं भी हूं में पढ़ा है लेकिन मेरा मानना है कि यह decision है नहीं होता है डिसीजन यह डिसीजन जो आपको लेना चाहिए सबसे पहले जो मेरे अनुसारे जो सबसे पहले आपको देखना होगा कि आपके अंदर कितना आपको जानना परेगा उसके लिए आप एक से दो दिन टाइम लिजे आपको न डिएसिस की जरू कि क्या है और क्या है जानना बहुत ज्यादा ज़िया दूसरा है यह भवह थाहम है डूसरा है आपका यह पैपका गॉल क्या है इसे ज़ह ऑप सारे का गॉल होगा ja सब्सक्राइब कर सकते हो लेकिन देखो यहां पर पहले आई सी आइकों और आई यह यह यानिकि जो ट्वेल्थ होता है वो तीन अस्टीन होता है साइंस आर्स कोमर्स तो यहां पर बहुत सारे सब्सक्राइब कर सकता है यहां तक आप जानते ही हो लवी आप लोग कर सकते हो बीए लवी कर सकते हो तो बहुत सारे आपके सामने जो है उपलावध है कोर्स आपको क्या चुनना है यह बहुत जयादा माईनर रखता है आपके इंडर कितना पोटेंसियल है आपका लेवल कितना वह आप जान लोगे जो आफका एम है उसपर करीवर्ष और बार्थ सारे श्क्राइадцच एटों का बहुत सारे मचार्ल या ही रहता है कि मुझे भी असे करना आग है यह सी करना है डिली इन्वरसिटी सब यह करना है इलावर्य मर्सिटी आ यह प्रणा तो बहुत सारे ओप्सन है अगर आपका किसी इंटर सिजाम में सामिल होना है या जो सामिल होने गाद तो आपके साथ हमेशा हम बने रहें और जो ठाट जो महत्पुल हुमिका निवाता मेरे अनुसार एकोनोम कर कंडिसन मेरे अनुसार हलाकि ये इतना महत्पुल नहीं है कि अगर आपके अंजर पुटेंसियल है तो वो जो है आप करी मेहनेज कर गे अप जो एकोनोमी कंडिसन है उस पे आप पूरी अराम से आपके चलते हैं पहला क्या है आपके अंदर पूटेंसियल क्या है अपका लेवल क्या दूसरा जो आपका एम होना चाहिए वह बहुत सोच समंझ करोना चाहिए ऐसा नहीं कि मैं जिसे की एक भीर है कि कंप्टीशन इजाम की तयारी कर रहा है चलो पटना चलते हैं मैं भी या वहां से भी यह करते हैं तो बहुत सारे आपके आपके सामने ऑप्सन है आपको जो आपको लगे वेश्ट है उसको चुलिए अगर आपका बीच जेनीव डीव में पढ़ने का उप्सन है तो आपके साथ हमेसा हम बने रहेंगे आपको आगे भी बताएंगे डिसेजन ज सब्सक्राइब करें जिसे कि मैं बात करता हूं प्यार वोड का विहार वोड का विहार वोड के बारे में बता दे हरूं विहार वोड का वोड होगे हैं अब कहें सामने अगर है भी हो से पढ़ना डियू से पढ़ना को थाओ आपको सी पर आप लोग लाइव आ सकते हो मैं फिर से बता दे रहा हूं कि यह बहुत ज़्यदा इंपोर्टेंट है अगर आप सवाल यह रहा कि पूरा फोकस इसी पर देंगे लेकिन जो शुडेंट यूपी बोर्ट से हैं या सिवेसी बोर्ट से हैं या अधर एस्टेट बोर्ट से है उनका फिलके जाब नहीं हुआ है अएगणा से बात हैं कर सकते हैं कर सकते हैं जिनका इजाब बोर्ट कर सकते हैं लेकिन नहीं है कि अभी से अभी से जो है एक से दो घंटा जो है दिए थे यानी कि कि ले दे अगरे आप किसी भी कूर्स में जूरे वो कहीं भी कोची में तो उसक उनका कोर्स कोlla से पर कि Reporting है नोट बनाना उससे ज़्यादा कुछ नहीं करना लेकिन जिसे की बेहरबूर के स्टुएंट का इजाम हो गया है तो उनका पूरा फोकस अब रहेगा पूरा टाइम देंगे दीन भड़ में दस घंटा भी पढ़ सकते हैं पूरा बुक को परेंगे जितना कंटेंड जाएग तो यहां से जो लेक्टर जा रहा है उसको देखिए उसको देखिए ताकि यहीसा ही आपका 12 बूर्ट का इजाम हो जाए उसके बाद आप भी पूरा फोकस देंगे और लगातार वहां करने में बहुत मजा आएगा तो यहां मेरा मानना है कि एक से दो घंटा आप जरूर सी के लिए दो एक से दो घंटा के लिए जरूर दो कि बहुत ज़्यादा जरूरी है और वोट पे फोकस करना बहुत जारा जरूरी आपके पास परियाब समय होगा तो इसके लिए आप सार से आठ घंटा समय लिकाल सकते हो क्यों नहीं इतना आसानी से लिकाला जा सकता है मैं इसे पता दे रहा हूं कि ट्यूल्थ बोट में कितना परसंटेड होना चाहिए तो अभी सीट की कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है जो बीए चू का जो कंडिशन था ओप यह चू का फिप्टी परसंट फिप्टी परसंट जेनर के लिए पैतारीस परसंट ओबीसी के अगर आपका इंवर्सिटी इंटर्स जाम यहां से होने वाला है इसे आपके सामने बहुत सारे उपसन हैं आप कुछ भी कर सकते हो जिस भी आरिया में आप जाना चाहो क्योंकि यह बहुत ज़्यादा जरूरी है कैसे मैं नहीं बता दिया अब देखिए आपके सामने है बी इंटर्सिटी जाम करें करवा चुका है अगला नमर आपका है अग्र आप इंबर सीटी इंटर्सिटी जाम को करताना चाहते हैं सहीं में 要 When you do you do thetop doctor ऑ्पकरये विये हुए बिना बे definite कि यह आए थिवी हमारे कूर्स से यहाँ पर बेस्तरीन तैयारी करवाई जाती है आप एक शीर में फिट से बता दे रहा हूं आप विश्वास करो कई सारे स्टुडेंट को इंटेसरी जाम करें करवाएं और यह एक बात यह मान के चलो जिसे कि अपना जो प्रेटफोर्म है सोटा प्रेटफोर्म है आने वाला समय में बड़ा प्रेटफोर्म बनेगा यह सचाई है लेकिन अपने हाँ जितने भी बच्चेश कोर्स में जान होते हैं अधि कांस बच्चा का इंटर से जाम करेंग होता है आप यह समझ सकते हो कि सक्सेशूर डेट कितना है बहुत ज्यादा है सक्सेशूर परसेंट बहुत ज्या आने वाला समय में बता देंगे बी एललवी एललवी में हिंदी की तैयारी भी करवाई जाती है यहां पर 1999 इसका फीज से पूरी तरीके से से यूटी पैटेंट पर जो हमारे कॉस में जूले हुए है उनको पता हुए हम पहुँच ज्यादा iba कंटेंट दीया रहा यानिकि और कि कुछ नहीं कर सक्ता पर हो गे मन से आपका इंटेंसी जाम करेंग होगा और आपका सीट होगा अब देकिए आप जो है हमारे अप्लि पड़िकेस्ट पर पैमेंट कर सकते हो या फिर पर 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 पीशन रहा अगर अब आप 12 वोर्ड में हो तो 12 वोड को ज्यादा फोकस करो और एक से 2 घंडा जो है आप इंटेंस इजाम के लिए के लिए दो क्योंकि बहुत ज़्यादा जरूरी है थो देखें बहुत बहुत सारे श्टूडेंट का इजाम दे चुके उनके सामने एक ही ऑप्सन है कि आप जो है वह जम के लग जाए और अगर आपका बीये चुटि डी यू जे नुमें पढ़ने का सपना है तो आप यह साथ आई हम यह ब्यार बोट के यह स्टूडेंट थे हम भी ब्यार बोट क का सब्सक्राइब करेंग करवाएं आप भी मन से परिए तो मिलेंगे हम लोग ने स्टूडियो में अगर आपके मन में और भी कोई डाउट है तो कोमेंट बोक्स में जाकर रखिए चैनल को सब्स्राइब कर लिए वीडियो को लाइक कर लिए बेल आगन को प्रेस करके रख जय हिंद